नमस्कार आप देख रहे हैं मैंने इस न्यूज लाइफ खबरों की शुरुआ से पहले एक नचर आज के हेडलाइन पर रायगार्ड में भारी वर्षा के बाद नदी उफान पर कई लोग बह गए नीमगड हत्यकाण पर अपनी स्टेटस रिपोर्ट सौपे CPI खोट ने कहा अब CNG से चलेगी ST बस से डीजल की बढ़ती कीमतों से बढ़ रहा है घाटा देखते हैं अब खबरे विस्ता से बहराश्टर के रायगार्ड में कई इलाकों में भारी बारिश ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है कई जिलों वो गाउं से संपर्क तूट चुका है 40 सालों में पहली बार ऐसी बारिश देखने को मिली है वे ये रेंकोट वाला वे रेंकोट वाला कर देखने को अज़ है अपर सह की आसमार सी रबढ़ डपी जो जो हुए है? बहुआ है झाल जोड़े है एक प्रहा बहुआ है झाल स्थाग्याद कर दिछ दो अभन के जडिए सबसक्के रहा है प्र genुप सेतों विय सकते हैं विय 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 वमेरे मालदा को अट्रयल विय आप घूरeye मेंआ है ईए पानी को सेओं वाहे है। लान मोला निया को पहाल दालें बरह भी कजा खें हो किसे ब्लूर घीम बोली आंटा में उन्हारा अपना का पहता है पहें लुदा यह वे नहीं दो आड़ा नादा खेंग करतों आतनि कालों थे एपनों वहा हुंगि लागा दूसरी खबर शेहर के बहुचर्चित आर्किटेक्ट एकनाथ नीमगडे की हत्याकान से जुड़ी याचिका पर बॉंबे हाई कोट के नागपुर खंडबीट में सुनवाई हुई CBI को इस प्रक्रन में अपनी स्टेटस रिपोर्ट 10 अगस तक हाई कोट में प्रसूत करने के आदेश दिये गए है हाई कोट ने CBI को अपना शपत पत्र एक सीलवन लिफाफे में दायर करने के लिए दिये है उलेकनी है कि 6 सितंबर 2016 की शहर के लाल इमली चोग पर आर्केटिक नीमगड़ी की गोली मार कर हत्या कर दी गए थी इस मामले में पुलिस की जांच से असंतुष्ट परिवार ने हाई कोट में याचिकार दायर की थी तब हाई कोट ने मामले की जांच सीबी आई को सौपी थी हलाकि सीबी आई ने भी जांच बंद करके 22 दिसंबर 2020 को प्रत्थम श्रेणी नियाए दंडा दिकारी की अदालत में रिपोर्ट दायर की थी तीसरी कवर डीजल की बढ़ती कीमतों से परेशान महराष्ट राज्य सड़क परिवहन निगम MSRTC ने अपनी 1000 बसों को CNG में बदलने का फैसला किया है इससे डीजल की बचत होगी MSRTC की एक बस में रोजाना औसत 50 लीटर डीजल की खपत होती है और कुछ बसों के लिए प्रती दिन 12.5 लीटर डीजल लगता है बसों को CNG में बदलने का परियावरन को भी फायदा होगा और कार्बन डायकसाइट के उतसर्जन में रोजाना 1,25,000 कीलो की कमी आएगी इसी के साथ खास खबरों को यहीं विराम देते हैं तब तक के लिए देखते रहें MNS News Live नमस्कार